नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे MATHS PEDAGOGY के क्वेश्चंस जो कि आपके प्रीवियस ईयर CTET में पूछे गए हैं। वीडियो में सिर्फ 15 क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, आखिरी तक आप कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीख के जाएंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, हमारे यहाँ और भी बैचेस चल रहे हैं शिक्षक भर्ती से रिलेटेड। अगर आप सभी उनमें इनरोल होना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर से Pariksha Plus ऐप आपको डाउनलोड करना होगा। आफ्टर that आप इसमें जो भी बैच चाहते हैं उसमें इनरोल होने के लिए इन नंबर्स पे क्वेरी ले सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बैच में इनरोल ज़रूर होइएगा, आपको क्वालिटी कंटेंट ऑप्टिमम फीस में प्रोवाइड कराया जाएगा। क्लियर है आप सभी को? अब बात कर लेते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस की जो कि मैथ्स में आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में। ठीक है, ये 2011 के क्वेश्चन है, CTET के आए हुए प्राइमरी लेवल के। क्लियर है आप सभी को? बात करते हैं पहला क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक पासे के विपरीत फलकों की संख्या का योगफल 7 होता है। ठीक है, इन्होंने बताया कि विपरीत मतलब जो फलक है पासे के, उनका योगफल जो है वो 7 है। ठीक है, तो कौन सा पासा सही होगा? इसमें से 3 पासे आपके गलत होंगे और एक आपका सही होगा। ठीक है, अब आपको सही वाला पहचानना है। पहचानना कैसे है? कहीं ना कहीं ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन मैं मान सकती हूँ, लेकिन आप पहचानेंगे कैसे ये मैं आपको बताती हूँ। विपरीत अगर बनाएंगे, मान लो अगर ये 3 कोई फलक है, ठीक है, तो अगर आपको विपरीत वाला बनाना है तो ऑब्वियसली आपको एक छोड़ के एक लेना पड़ेगा, है कि नहीं? अगर आप इस तरीके से देखें तो इसमें अगर हम लोग देखें तो 2 और 1 3 आ रहा है, लेकिन 7 चाहिए हमको, तो ये वाला गलत हो जाएगा। 4 3 7 इसमें आ रहा है, 6 और 1 7 इसमें आ रहा है, 5 और 2 7 इसमें आ रहा है। ये कहीं ना कहीं हमारा सही है, लेकिन बाकी दोनों जो गलत है वो हम लोग भी देख लेते हैं। 4 3 7 इसमें आ रहा है, 2 और 1 3 इसमें आ रहा है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। 2 और 1 3 इसमें आ रहा है, ये गलत हो जाएगा। तो आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो गया। क्लियर है आप सभी को, समझ में आ गया होगा। ठीक है, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। क्वेश्चन नंबर 2 आपसे कह रहा है कि गणित करने की युक्ति में सवाल हल करना, इसमें क्या शामिल है? अनुमान लगाना, व्यापक, या फिर हल पर पहुंचने के लिए संकेतों का प्रयोग, या फिर क्रिया क्रियाकलाप आधारित उपागम। देखो, सवाल हल करने के लिए आपको क्रियाकलाप क्रियाकलाप आधारित उपागम के थ्रू ही जाना पड़ेगा, क्योंकि संकेत वगैरह से और अनुमान वगैरह से सवाल हल नहीं होते हैं। ठीक है, इसलिए आपका सेकंड का जो राइट हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, question number D, option number D right हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को, कोई इशू नहीं होगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की।
देखो यार, पेडागॉजी है तो आपको ऑब्वियसली बात है लैंग्वेज अच्छी खासी देखने को मिलेगी, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है। आप चीज़ों को देख के इसमें समझ पाएंगे कि क्या करना है आपको, ठीक है। इससे आपको सबसे पहले मैं आपको सारे प्रीवियस ईयर करा दूंगी, तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है। जब आप ये सारे क्वेश्चंस कर लेंगे तो आपको खुद ही समझ अच्छी बन जाएगी और सवाल सॉल्व करने लग जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग, क्या है। प्राथमिक कक्षाओं में आकार और स्थान की समझ विकसित करने के लिए किन निम्नलिखित कार्यों को क्रम में लगाइए, यानी कि चार ऑप्शन इन्होंने दिए हुए हैं, इनको आपको सही क्रम में लगाना है कि कौन सा पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा, ठीक है। अब देखो बात कर लेते हैं अगर हम लोग सही क्रम की, तो इसमें क्या होगा, पहले पढ़ के देख लेते हैं फिर आप समझ जाएंगे। टू डी आकारों की भुजाओं और शीर्षों का अवलोकन करते हुए उनकी विशेषताओं का मिलान करना, ठीक। अब भुजाओं और शीर्षों का अवलोकन आप एकदम से तो नहीं ना कर देंगे। आकारों की विशेषताओं का सहबुद्धि से वर्णन करना, वर्णन भी नहीं करेंगे जब तक अवलोकन नहीं कर लेंगे तब तक वर्णन नहीं करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, टू डी आकार की आकृतियों को छांटेंगे, ठीक है। तो आपका सी नंबर किस में है, सी आपका पहला ए और सी में है, इसलिए आपका ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम कि सी के बाद क्या आएगा। जब हम लोग टू डी आकार की आकृतियों को छांट लेंगे तो उसके बाद जो होगा, क्या करना होगा हमको, देखो अब हम लोग चौथा ऑप्शन हमारा है कि विभिन्न टू डी आकार की भुजाओं, शीर्षों, विकर्णों गणना करते हुए उनका वर्णन करना, बिल्कुल नहीं। अब जब हम लोग छांट लेंगे चीज़ों को तो हमको क्या करना होगा, शीर्षों का अवलोकन करते हुए उनकी विशेषताओं का मिलान करना होगा, है ना। तो आपका सी के बाद ए आएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि यहाँ से राइट हो जाएगा। अब आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। पहले हम लोग टू डी आकार की आकृतियों को छांटेंगे, आफ्टर that to D आकार की आकृतियों, टू डी आकार की भुजाओं, शीर्षों का अवलोकन करते हुए उनकी विशेषताओं का मिलान करेंगे, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, फिर हम लोग टू डी आकार की भुजाओं, शीर्ष और विकर्ण वगैरह जो भी रह जाएंगे उनका वर्णन करेंगे। आफ्टर that जो भी विशेषताएं बचेंगी उनका सहबुद्धि से वर्णन करेंगे हम लोग, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। आप खुद भी थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे ना तो पेडागॉजी के क्वेश्चंस आपके आसानी से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है कि गणित में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है, ठीक है। निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है। अब देखो, सत्रांत परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र की योजना बनाना, बिल्कुल नहीं। योजना बनाना कोई निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य नहीं होता, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से गलत हो जाएगा। बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना, अभिभावकों की प्रतिपुष्टि देना, बिल्कुल नहीं। प्रगति पत्रक को भरना, बिल्कुल भी नहीं। अब आपका देखो, बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना, निदानात्मक परीक्षण, निदानात्मक का मतलब होता है किसी चीज़ का निदान करना, ठीक है। अब अगर किसी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है, उनको समझ में नहीं आ रहा है, तो उनकी चीज़ों को जानना ही निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य कहलाता है। इसलिए आपका फोर्थ का जो आपका राइट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी नंबर सही हो जाएगा। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की।
फाइव आपसे कह रहा है कि जब राजन के सामने शाब्दिक समस्याएं आती हैं तो वह प्रायः पूछता है, मैं जमा करूं या घटाना करूं, मैं गुणा करूं या भाग करूं। इस तरह के प्रश्न बताते हैं कि राजन जोड़ और गुणा नहीं कर सकता, राजन कक्षा में बाधा डालने के लिए अवसर खोजता है, राजन को भाषा समझने में कठिनाई होती है, राजन संख्या प्रक्रियाओं को नहीं समझता है। अब देखो बात कर लेते हैं कि पहले ऑप्शन की, राजन जोड़ और गुणा नहीं कर सकता। अगर जोड़ और गुणा नहीं कर सकता तो इस तरीके भाई वो पूछ रहा है तो टीचर का उद्देश्य होता है कि वो उनको समझाएंगे, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर यहाँ से गलत हो जाएगा। कक्षा में बाधा डालने के अवसर खोजता है, ये आप बिल्कुल से सही नहीं कर सकते क्योंकि पेडागॉजी में कोई भी स्टूडेंट जो है वो क्लास में हिंड्रेंस के लिए बिल्कुल भी नहीं आता है। आप एक टीचर हैं, आपको समझना होगा कि बच्चे को कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही, कहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आ रही। अगर उसे जहाँ भी प्रॉब्लम आ रही है तो उसकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना आपका दायित्व बनता है, ठीक है। राजन को भाषा समझने में कठिनाई होती है, ये भी कोई आपका सॉल्यूशन नहीं होता है। अगर कठिनाई होती भी है तो उसको समझाना आपको आना चाहिए, ठीक है। राजन संख्या प्रक्रियाओं को नहीं समझता है, इसीलिए वो ऐसे क्वेश्चन करता है कि मैं जमा करूं या घटाना करूं, मैं गुणा करूं या भाग करूं, ठीक है। तो फिफ्थ का आपका कौन सा सही हो जाएगा, डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स आपसे कह रहा है कि एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई छः, आठ और छः सेंटीमीटर है, इसका परिमाप आपको बताना है, ठीक है। अब देखो इसमें फॉर्मूला लगे, लगेगा, आपको फॉर्मूले भी याद होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेडागॉजी ही आएगी, कुछ ना कुछ आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आएंगे जिनमें फॉर्मूले लगेंगे, तो आपको फॉर्मूले हमेशा याद होने चाहिए। देखो अब विकर्ण तो दिए हैं समचतुर्भुज के, अब अगर इसकी भुजा निकालनी होगी तो आपको इसका फॉर्मूला पता है क्या होता है। इसका फॉर्मूला होता है one by two under root D one square plus D two square. और डी वन और डी टू क्या है आपके, पहला विकर्ण और दूसरा विकर्ण, ठीक है। तो भुजा की वैल्यू हम लोग निकालते हैं one by two under root D one square यानी कि आठ का स्क्वायर चौंसठ, डी टू स्क्वायर यानी कि छत्तीस, मतलब छः का स्क्वायर छत्तीस, तो one by two under root hundred हो जाएगा। अंडर रूट हंड्रेड की वैल्यू होती है ten, one by two into ten तो फाइव हो जाएगी। अब यहाँ से आपकी क्या आ गई, भुजा जो आपकी आ गई वो क्या आ गई, फाइव सेंटीमीटर आ गई, है ना। अब जो आपका परिमाप होगा, समचतुर्भुज का जो परिमाप होगा, इसमें चार भुजाएं होती हैं, तो परिमाप क्या होता है फोर ए, ए आपकी क्या है, भुजा है, तो फोर इंटू फाइव यानी कि आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इतनी आसानी से आपने इस सवाल को सॉल्व कर लिया। सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हमारी टीम या मैं आपकी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूंगी, ठीक है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन आपसे कहना चाह रहा है कि क्षेत्रफल की अवधारणा से परिचित कराने के लिए शिक्षक किससे शुरुआत करता है? अब देखो ऑप्शंस हम लोग पढ़ते हैं, ऑप्शन के बाद आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि आपका क्या राइट आंसर हो सकता है। भिन्न आकारों की आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सूत्रों को स्पष्ट करना, हाँ जी बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आपको कोई भी चीज़ समझानी है तो आपको रोट मेमोराइजेशन यानी कि रटने पे बिल्कुल भी बल नहीं देना है, आपको तुरंत सूत्र नहीं बताने हैं, आपको उन्हें समझाना रहेगा कुछ रियल एग्जाम्पल्स देके कि इस तरीके से आप इन चीज़ों को समझें, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट गलत हो जाएगा। हथेली, पत्ते, पेंसिल, नोटबुक आदि विभिन्न वस्तुओं की सहायता से किसी आकृति के क्षेत्रफल की तुलना करना, कहीं ना कहीं ये मुझे सही लग रहा है क्योंकि ये रियलिस्टिक एग्जाम्पल है। बात कर लेते हैं थर्ड की। आयत की लंबाई और चौड़ाई का पता लगाना, आयत के क्षेत्रफल के सूत्र का प्रयोग करते हुए क्षेत्रफल ज्ञात करना, बिल्कुल भी नहीं, फर्स्ट में ही अभी आपको गलत बताया था। इकाई वर्ग गणन की सहायता से आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करना, हाँ जी बिल्कुल नहीं। तो आपका यहाँ से सेवेंथ का कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, क्योंकि यही रियलिस्टिक एग्जाम्पल है, इसमें आपको रियल चीज़ें दिखा करके और भी नेक्स्ट चीज़ों की तुलना आपको करके दिखाई जाएगी, जिससे आप प्रैक्टिकली सीख पाएंगे कि किस तरीके से क्षेत्रफल वगैरह निकाले जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा सेवेंथ का। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। एट आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि एनसीएफ 2005 मानता है कि गणित में सोचने और तर्क करना एक निश्चित तरीका निहित है, ठीक है। वह कथन चुनिए जो उपयुक्त सिद्धांत का पालन नहीं करता है। नहीं आपसे पूछा है, यानी कि जो गलत होगा वो आपको बताना होगा, ठीक है। क्वेश्चन पहले तो आप लोग कायदे से पढ़िएगा, क्योंकि आपकी एक छोटी सी गलती तुरंत क्वेश्चन गलत कर देगी, ठीक है। अब हम लोग ऑप्शन पढ़ते हैं। आंकिक प्रश्नों को हल करने के लिए विद्यार्थियों को निर्धारित सूत्र बताना, या फिर पाठ्य पुस्तक में प्रस्तुत सामग्रियों को लिखने का तरीका, या फिर कक्षा के लिए चुने गए क्रियाकलाप एवं अभ्यास, यानी कि या फिर उसे पढ़ाने की विधि, ठीक है। अब देखो इसमें गलत क्या होगा। मैंने अभी आपको बताया था कि रोट मेमोराइजेशन आपको नहीं करनी है, सूत्र वगैरह आपको तुरंत याद नहीं करवाने हैं, ठीक है। एनसीएफ का सीधा सीधा फंडा ये खुद ही कहते हैं कि लर्निंग विदाउट बर्डन आपको सिखाना है, ठीक है। रोट मेमोराइजेशन आपको नहीं करनी है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। आंकिक प्रश्नों को हल करने के लिए विद्यार्थियों को निर्धारित सूत्र बताना, सूत्र आपको डायरेक्ट नहीं बताने हैं, आपको पहले रियलिस्टिक एग्जाम्पल देने हैं, जैसा कि मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था। आफ्टर that जब बच्चे समझ जाएंगे, तुलना करना सीख जाएंगे, तो वो खुद ही याद कर लेंगे, है ना, या फिर जहाँ ज़रूरत होगी वो अपने आप ही इन चीज़ों से समझ जाएंगे। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे देखो क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि एक शिक्षक कक्षा से एक बटे आठ निरूपित करने के लिए कहता है, ठीक है, तो कौन सा निरूपण गलत है। अब आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि एक बटे आठ यहाँ पे निकालना है, ठीक है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सभी इसको कर लेंगे मेरे ख्याल से। पहले आपको क्या करना है, देखो पहले इसमें हम लोग गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बिल्कुल सही, आठ भाग है टोटल, और इसमें एक आपका कलर्ड है, तो ये आपका सही है। गलत आपसे पूछा है, गलत वाला चेक करेंगे अभी हम लोग। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें भी आठ भाग है और आपका एक आ, क्या कहते हैं कलर्ड है, इसलिए आपका ये भी सही है, ये भी आपका गलत नहीं होगा। ये वाला देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये भी आपका सही है, आठ भाग है, एक कलर्ड है। बचा आपका कौन सा ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बच रहा है। गलत कैसे है अब ये भी देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, पहली बात तो इसमें टोटल सात ही भाग दिए हुए हैं, लेकिन आपको एक बटे आठ निरूपित करना था, ठीक है। तो आपको नाइन्थ का आपका कौन सा सही हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कह रहा है कि four zero seven nine two eight को क्या पढ़ा जाएगा, ठीक है, four zero seven nine two eight को क्या पढ़ा जाएगा। अब देख लेते हैं हम लोग, चार लाख सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस या फिर चार लाख उन्यासी हज़ार अट्ठाईस या फिर सैंतालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस या फिर चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस। देखो सिंपल सी बात है यार, इकाई दाही वाला फंडा अपनाना है, पढ़ लो, इकाई दाही सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, ठीक, लाख तक आपका जा रहा है तो चार लाख तो आपका पहुंच ही जाएगा, ठीक है। तो चार लाख आपका पहुंच गया, जीरो आ रहा है तो ऑब्वियसली उसको हम लोग छोड़ देंगे। फिर बचा कितना, सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, यानी कि चार लाख सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ से राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का, ठीक है। क्लियर है आपको इसमें कोई प्रॉब्लम? आई होप आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो। क्लियर है आप सभी को? अब हम लोग अपने क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर लेते हैं। इलेवन नंबर आपसे क्या कह रहा है, पढ़ते हैं हम लोग। इलेवन नंबर आपसे कह रहा है कि माप की अवधारणा विकसित करने हेतु अपनाए गए निम्नलिखित कार्यों को क्रम से लगाइए। इसमें भी आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको क्रम से लगानी है चीज़ें, ठीक है। आपको राइट आंसर इसमें छांटना है। क्लियर है आप सभी को? अब देख लेते हैं हम लोग कि हमारे ऑप्शंस क्या हैं। शिक्षार्थी लंबाई मापने के लिए मानक इकाइयों का प्रयोग करते हैं, शिक्षार्थी लंबाई मापने के लिए अमानक इकाइयों का प्रयोग करते हैं, शिक्षार्थी सरल अवलोकन द्वारा वस्तुओं को सत्यापित करते हैं, शिक्षार्थी मैट्रिक इकाइयों के बीच में संबंधों को समझते हैं, ठीक है। अब आपको सही आंसर यहाँ से निकालना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहली बात तो ये है कि आपका इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा कौन सा, option number D. Option number D यानी कि सी बी ए डी आपका सही क्रम होगा। सही, सबसे पहले क्या करेंगे, शिक्षार्थी सरल अवलोकन द्वारा वस्तुओं को सत्यापित करेंगे। सबसे पहले जो सबसे सरल चीज़ होगी उसे अवलोकित करेंगे, देखेंगे और वस्तुओं को सत्यापित करेंगे, ठीक है। आफ्टर that लंबाई मापने के लिए अमानक इकाइयों का प्रयोग करेंगे, फिर मानक इकाइयों का प्रयोग करेंगे और फिर मीट्री इकाइयों के बीच संबंधों को समझ पाते हैं वो लोग, ठीक है। तो इलेवेंथ का आपका डी सही हो जाएगा यहाँ से। क्लियर है आप सभी को? I hope आपको इसमें कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि एक ऑपरेटर ऐसा है जिसको परिभाषित किया गया है इस तरीके से, फिर इस तरीके से और फिर इस तरीके से। तो आपसे एन और ऑपरेटर एट की मान पूछी गई है, ठीक। अब हम लोग पहले देख लेते हैं कि कैसे ये सॉल्व करा जाएगा। देखो फोर ऑपरेटर थ्री है अगर, तो फोर फाइव सिक्स यानी कि तीन यहाँ लिखा है तो तीन बार इसको ऐड कर दिया गया है। फाइव ऑपरेटर फोर है तो फाइव सिक्स सेवन एट चार बार आपको कर दिया गया है। सिक्स और फोर है तो सिक्स सेवन एट नाइन कर दिया गया है। अब अगर एन और ऑपरेटर एट है तो एन के बाद आठ बार तक ऐड ही तो करना है। क्या होगा, n plus n plus one plus n plus two plus n plus three plus n plus four plus n plus five plus n plus six plus n plus seven plus n plus eight, यही तो होगा आपका। एन प्लस एट नहीं आएगा क्योंकि एन ऑलरेडी आपका आ चुका है, ठीक है, तो ये गलत है। यहाँ तक आपका होगा। अब हम लोग इसको ऐड कर लेते हैं। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार तो आपका एन आया है तो ये दोनों तो आपको गलत हो जाएंगे। एट एन प्लस, अब हम लोग इसको ऐड कर लेते हैं, एक दो एक तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह छः पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस यानी कि eight n plus twenty eight, eight n plus twenty eight आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम आपको इसमें? I hope आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लियर है? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। थर्टीन आपसे कह रहा है कि थर्टीन आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चों के पर्यावरण में जो वस्तुएं लुढ़कती या फिसलती हैं उन पर कक्षा में चर्चा शुरू करो। बच्चों को आकार देखने में और यह समझने में कैसे कुछ वस्तुएं लुढ़कती हैं और कुछ फिसलती हैं सहायता करो, ठीक है। स्रोत गणित के जादू एनसीईआरटी, एनसीईआरटी की कक्षा दो की पाठ्यपुस्तक में इस तरह के सुझाव समझने में सहाय शिक्षक की सहायता करते हैं। अब देखो शिक्षक की क्या चीज़ सहायता करती है ये आपको बतानी है। आपको चार ऑप्शन ऑलरेडी दे दिए गए हैं, इसमें आपको समझना है कि एनसीईआरटी जो गणित का जादू बेसिकली ऐसा कुछ चैप्टर या स्रोत इन्होंने ऑलरेडी दे दिया है, इसमें क्या बताया गया है, ठीक है। तो देखो अब हम लोग ऑप्शन पढ़ते हैं। चर्चाएं बहुविध परिप्रेक्ष्यों के को स्थान कक्षा में स्थान देती हैं, या फिर चर्चा करना गणित की कक्षा के लिए सर्वश्रेष्ठ युक्ति है, या फिर आसपास की चीज़ों के बारे में बच्चों का ध्यान आकर्षित करना शिक्षकों के लिए अनिवार्य है, या फिर निर्देशन में संपूरित चर्चाएं विद्यार्थियों को संकल्पनाओं को बेहतर तरीके से समझने में सहायता करती हैं। अब देखो जो आपका बेसिकली राइट आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि निर्देशन में जो संपूरित चर्चाएं होती हैं वो विद्यार्थियों को संकल्पनाएं को बेहतर समझने में सहायता करती हैं। ये जो बेसिकली एनसीईआरटी की कक्षा दो में ये सुझाव दिया गया है, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें शिक्षक को सहायता करती हैं जो बच्चों को समझाती हैं पर्यावरण में कि वस्तुएं लुढ़कती हैं फिसलती कैसे हैं। क्लियर है? तो आपका थर्टीन का यहाँ से क्या आंसर सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे कह रहा है कि एक अच्छा गणित गणितज्ञ होने के लिए क्या ज़रूरी है। सवालों को उत्तर देने की तकनीक में निपुणता, अधिकतर सूत्रों को याद करना, बिल्कुल नहीं, पहले तो यही गलत कर देते हैं, बहुत जल्दी सवालों को हल करना, या फिर सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बताना। देखो कोई भी अगर गणितज्ञ अच्छा है तो आपको क्या आना चाहिए, सभी की सभी अवधारणाओं को आपको समझना आना चाहिए, उन्हें लागू करना आना चाहिए और उनमें संबंध बनाना आना चाहिए, तभी आप एक सवाल को अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो आपका फोर्टीन का क्या आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। I hope आपको इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। बात कर लेते हैं आज के आखिरी और पंद्रहवा क्वेश्चन की, जो आपसे कह रहा है कि कुछ आमों का भार दो किलो छः सौ ग्राम है, कुछ सेबों का भार एक किलो साढ़े चार सौ ग्राम है, आमों का भार सेबों के भार से कितना अधिक है। नॉर्मल सा सवाल है, आपको घटाना है और कुछ नहीं, लेकिन घटाने में भी कई बार लोग गलती कर जाते हैं। कैसे गलती करते हैं, देखो जो आम का भार है वो आप पहले ग्राम में निकाल लो। दो किलो, एक किलो में आपके एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो दो किलो में दो हज़ार हो गए और छः सौ यानी कि छब्बीस सौ ग्राम हो गए आम हो गए। सेब की अगर बात कर लें तो सेब कितने हैं, एक किलो साढ़े चार सौ ग्राम, एक किलो यानी कि एक हज़ार ग्राम, साढ़े चार सौ ग्राम यानी कि चौदह सौ पचास ग्राम। ठीक, अब आपको अंतर निकालना है, दोनों को घटा दो, आंसर आ जाएगा जीरो, दस में से पाँच गया पाँच, पाँच में से चार गया एक और एक, दो में से एक गया एक, ग्यारह सौ पचास ग्राम। ग्यारह सौ पचास ग्राम को आप क्या लिखेंगे, एक किलो में एक हज़ार होता है तो एक किलो एक सौ पचास ग्राम। ठीक, एक किलो एक सौ पचास ग्राम यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम इसमें? I hope कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, आपको घटाना ही था नॉर्मल सा। तो आपके ये रहे आज के पंद्रह क्वेश्चन।
MATHS PEDAGOGY के। कोई भी इशू रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं या टीम Pariksha Plus आपकी सारी क्वेरीज को सॉल्व करेगी। और वीडियो को ख-, वीडियो का अंत करने से पहले सबसे पहले आपको मैं ये बात बताना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है जो कि सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में चल रहा है। आपको अगर इसमें इनरोल होना है तो Pariksha Plus ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। आफ्टर that in numbers पे कोई भी आप कंफ्यूजन या क्वेरी है कॉल करके पूछ सकते हैं और बैच में इनरोल हो सकते हैं। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगले पंद्रह क्वेश्चंस के साथ और मैथ्स के पेडागॉजी के और सवाल सॉल्व करेंगे इसी तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से और बहुत आसानी से। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।